जय हिंद। अग्निपथ या Tour Of Duty, आज के दिन ये देश का सबसे बड़ा मुद्दा है। अगर घर घर में किसी एक चीज की चर्चा हो रही है तो वो है अग्निपथ। अग्निपथ एक जरिया है भारतीय सेना में भर्ती होने का। अग्निपथ एक जरिया है भारतीय सेना की वर्दी पहनने का। अब ये अग्निपथ सही है या गलत, इसका फैसला या तो जनता करेगी या राजनेता करेंगे। लेकिन एक रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर होने के नाते हमारी जिम्मेवारी है कि हम आज के यूथ को एक अग्निवीर बनने के लिए उसके लिए तैयार करें, हम उसके साथ वो मेहनत करें ताकि वो सेना की वर्दी को प्राप्त कर सके। और इसीलिए lead academy ने कई प्रोग्राम्स बनाए हैं जिसमें एक ही छत के नीचे आप रिटन, फिजिकल और मेडिकल तीनों की तैयारी कर सकते हैं। लेकिन वो जानने से पहले कि ये प्रोग्राम कैसे होगा, पहले जानते हैं ये अग्निपथ है क्या। तो अग्निपथ एक ऐसी स्कीम है जिसके अंतर्गत ये सबसे पहले तो ये 14 जून 2022 को लॉन्च की गई है और इसमें 46,000 प्लस वैकेंसीज हैं जिससे अग्निवीर बनाए जाएंगे। इसमें आप 4 साल के लिए सर्विस कर सकते हैं और 4 साल की सर्विस में आपको क्या फ़ायदा होगा, क्या लाभ होगा, वो मैं अभी 1 से 2 मिनट के बाद आपको बताऊंगा। लेकिन 4 साल की सर्विस के बाद 25% लोग, जो 25% अग्निवीर हैं वो भारतीय सेना में रह सकते हैं। बाकी जो बाहर आएंगे उनको भी 10% रिजर्वेशन की जो है एक ऑप्शन दी गई है सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस में, जैसे कि CISF, CRPF, BSF, इन सब में 10% रिजर्वेशन दिया गया है। उसके अलावा कुछ प्राइवेट संस्थाएं भी हैं जैसे कि टाटा, बड़ी बड़ी कंपनियां जो हैं वो अग्निवीर को ऑफर दे रही हैं कि आप जब 4 साल नौकरी करके आएंगे, जब भारतीय सेना में अपना लोहा मनवा के आएंगे, तब उसके बाद बाहर आके आपको नौकरी दी जाएगी। एज लिमिट जिस पे कि काफ़ी एक ये भारी चर्चा का विषय बन गया था, अभी ये एज 17.5 से पहले साल के लिए 23 साल तक है, 17.5 से 23 साल। पहले सरकार ने 17.5 से 21 साल इसको बोला था, अब लेकिन 17.5 से 23 साल, लेकिन ये सिर्फ अभी पहले साल के लिए ही है। बाद में क्या होगा वो अभी उस पर क्लैरिटी नहीं आई है।
इसमें 4 साल में नौकरी करके आपको सैलरी का क्या फ़ायदा होगा वो यहाँ समझते हैं। सबसे पहले फर्स्ट ईयर जो है, पहला साल जो है, उसमें आपको 30,000 की सैलरी मिलेगी, जिसका 70% आपके हाथ में रहेगा। That means 21,000 रुपये आपके हाथ में रहेगा और 9,000 जो ये रुपया है ये आपके अग्निवीर फंड में जाएगा और उतना ही 9,000 रुपया आप देंगे और 9,000 ही सरकार इस फंड में देगी। ठीक है, तो कुल मिला के अगर आप देखें तो 30,000 नहीं 39,000 आपका सैलरी पैकेज बनता है। दूसरे साल में 33,000 आपकी सैलरी होगी, 70% 23,100 आपके हाथ में और 9,900 आपके फंड में और 9,900 ही सरकार भी मिलाएगी। इसी तरह तीसरे साल में 36,500 और चौथे साल में 40,000 की आपकी सैलरी होगी, जिसका 70% 28,000 आपके हाथ में, 12,000 आपका जाएगा फंड में और 12,000 सरकार भी भेजेगी इसी फंड में। तो कुल मिला के आपका जो टोटल बनता है वो बनता है 5 लाख रुपया आप जमा कराएंगे और 5 लाख रुपया सरकार जमा कराएगी। तो आप जब 4 साल के बाद अगर आप सेना से बाहर आते हैं तो आपके हाथ में लगभग 12 लाख रुपए होंगे। तो 4 साल आप सेना का एक्सपीरियंस ले पाएंगे और उस एक्सपीरियंस के बलबूते पर बाहर आकर आपको दूसरी नौकरी भी मिलेगी और आपको लगभग 12 लाख रुपया भी हाथ में होगा। तो अगर आप देखें तो एक अच्छी पहल है, लेकिन कुछ इसमें शायद गैप्स भी हैं, इसीलिए जो है ये एक डिस्कशन का मुद्दा बना हुआ है और उस पर आने वाले कल में काफ़ी कुछ क्लैरिटी और आएगी। तो जैसे गवर्नमेंट और चीज़ें नोटिफिकेशंस रिलीज़ करेगी तो हम आपको उनके बारे में और बताएंगे, लेकिन अभी एयरफोर्स ने अपना नोटिफिकेशन ऑलरेडी रिलीज़ कर दिया है। एयरफोर्स ने अपना नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया है और आपके पास लगभग 1 महीना बाकी है तैयारी करने के लिए। तो एयरफोर्स को पहले जानते हैं, एयरफोर्स में जाने का पैटर्न एक्स और वाई ग्रुप के लिए तैयारी आप कर सकते हैं और उसमें पहले होगा रिटर्न, फिर फिजिकल, फिर मेडिकल और फिर बनेगी आपकी एक मेरिट लिस्ट। तो ये प्रोसेस रहेगा एयरफोर्स में जाने का। उसी तरह नेवी में जाने के लिए आप AA का टेस्ट, MR और SSR test, ये तीनों टेस्ट आप दे सकते हैं। लेकिन इसके लिए प्रोसेस क्या है, जैसा एयरफोर्स का है वैसा ही सेम, रिटर्न, फिजिकल, मेडिकल और मेरिट। आर्मी का प्रोसेस थोड़ा सा अलग रहेगा। सबसे पहले तो जानते हैं कि उसमें किस किस पद के लिए आप जा सकते हैं। एक जीडी के लिए, क्लर्क और ट्रेड्समैन के लिए। इसमें थोड़ा चेंज है, एयरफोर्स और नेवी से थोड़ा सा अलग है। यहाँ पे फिजिकल पहले होगा और साथ में मेडिकल और उसके बाद रिटन, फिर मेरिट। तो ये एक चेंज है। एयरफोर्स और नेवी का पैटर्न सेम रहेगा, लेकिन आर्मी का पैटर्न थोड़ा सा डिफरेंट होगा। तो ये है कुछ फैक्ट्स जो अग्निपथ के बारे में आपको बताने जरूरी थे। अब बात आती है कि इसकी तैयारी कैसे करें। तो इसकी तैयारी के लिए एयरफोर्स की जो नोटिफिकेशन है ऑलरेडी निकल गई है कि आपको फॉर्म भरने शुरू करने हैं अभी से, और एक महीने तक वैलिड रहेगा। उसके बाद आप जो है तुरंत टेस्ट दे सकते हैं। तो आपके लिए तैयारी के लिए, आपके पास तैयारी के लिए सिर्फ एक महीना है, और अगर आपको तैयारी करनी है तो आप एक ही छत के नीचे lead academy में आ सकते हैं, जहां आप रिटन, फिजिकल और मेडिकल तीनों की तैयारी कर सकते हैं। तो अगर आपको अपने सपने पूरे करने हैं, वर्दी पहननी है, फौज में जाना है, तो प्लीज़ lead academy में फॉर्म भरिए, ज्वाइन कीजिए और देर ना करिए, क्योंकि समय ज़्यादा आपके पास नहीं है। नोटिफिकेशन एयरफोर्स की रिलीज हो चुकी है, नेवी की 1-2 दिन में ही आने वाली है, और उसी तरह आर्मी की भी जल्दी से जल्दी रिलीज़ हो जाएगी। तो समय वेस्ट ना करें और जल्दी से तैयारी शुरू करें। जय हिंद।